फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Scholar Elite में। जो लोग ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो उनसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए ताकि जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगा आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से पता चलता रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज मैं आपको इस वीडियो में जो साइंस है, साइंस का क्विज, सामान्य विज्ञान वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तरी, इसका मैं पार्ट दसवां बताने जा रहा हूँ। पार्ट टेन है ये, पार्ट नाइन तक ऑलरेडी अपलोडेड है तो उनको देख लीजिए। इसमें मैंने प्रीवियस ईयर साइंस के क्वेश्चंस लिए हैं और कुछ नए क्वेश्चंस भी ऐड किए हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास। पहला क्वेश्चन क्या है कि कमरे को ठंडा कैसे किया जाता है, यानी कि अगर जैसे घर में एसी लगा है, कूलर लगा है, तो जो कमरा होता है हमारा वो ठंडा हो जाता है, तो उसको हम कैसे करते हैं, उसकी प्रोसेस क्या है, तो देखते हैं क्या है इसमें। जल के बहने से, देखिए जल को अगर आप कमरे में बहाते हैं तो ऐसा तो है नहीं कि कमरा ठंडा हो जाएगा। संपीड़ित गैसों को छोड़ने से, जी हाँ ये हो सकता है। रसोई गैस से, रसोई गैस से तो आग लग जाएगी। ठोस को पिघलाने से, ठोस को पिघलाने से और गर्मी बढ़ेगी क्योंकि ठोस को पिघलाने के लिए आपको हीट की जरूरत है। तो इसका जो आंसर होगा, आंसर होगा संपीड़ित गैसों को छोड़ने से। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी कि गैस को जब संपीड़ित कर देते हैं, उसको संपीड़ित करके ठंडा करते हैं और फिर उन गैसों को जब छोड़ा जाता है, जैसे कि एसी करता है हमारा, ठीक है, तो उस तरीके से जो है हमारा रूम टेम्परेचर कम हो जाता है, ठंडा हो जाता है। निम्नलिखित में से कीटनाशी रसायन कौन सा है? कीटनाशी, तो देखिए ऑप्शन है हमारे पास super phosphate, potassium phosphate, ammonium chloride, malathion. तो इसका जो आंसर होगा, आंसर होगा मैलाथियोन। क्या होगा? मैलाथियोन। ध्वनि तरंगों की प्रकृति कैसी होती है, यानी कि जो ऑडियो है आपका ध्वनि है, तो ध्वनि तरंगों की प्रकृति कैसी होती है? अनुप्रस्थ होती है या अनुदैर्ध्य होती है, अप्रगामी या फिर विद्युत चुंबकीय। तो ये देखिए जितने भी ये ध्वनि तरंगे होती हैं ये सब अनुदैर्ध्य होती हैं। और अनुप्रस्थ क्या होती हैं? जो लाइट जो होती है, किरण होती है, लाइट रेज, यानी कि सूर्य की प्रकाश की रोशनी या जो भी लाइट है, तो वो आपकी अनुप्रस्थ किरणें हो जाती हैं, ठीक है, अनुप्रस्थ तरंगे कहलाएंगी। लेकिन ध्वनि की बात करें तो ध्वनि का हो जाएगा अनुदैर्ध्य तरंग। और एक क्वेश्चन और आता है कि ध्वनि सबसे तेज किसमें ट्रेवल करता है, तो वो आप लगा सकते हैं ठोस में। किसमें? ठोस में। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की कि पशुओं में होने वाला खुरपका रोग, ठीक है, खुरपका रोग किसके कारण होता है? तो खुरपका रोग जो होता है वो होता है वायरस के कारण। किसके कारण होता है? वायरस के कारण। और ह्यूमन में जो वायरस के कारण रोग होते हैं तो मैंने उसका वीडियो बनाया हुआ है, तो आप लोग उसको देख सकते हैं, बायोलॉजी का पार्ट टेन, जिसमें ह्यूमन के जो, जो भी डिसीज होते हैं वायरस से, वो मैंने आपको बताया है विथ ट्रिक।
निम्नलिखित में से किसमें ध्वनि की गति सबसे तेज होती है? तो सबसे देखिए यहाँ पर जैसे मैंने अभी पीछे बताया था कि ध्वनि की गति ठोसों में तेज होती है, लेकिन यहाँ पे उसने पूछा निम्नलिखित में से, यानी कि इन चार ऑप्शनों में से किसमें होगा। तो देखिए यहाँ पर जल है, वायु है, कांच है और ग्लिसरीन है। तो देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ठोस में होता है, तो इसमें से ठोस कौन सा है? कांच है। तो इसका आंसर जाएगा कांच। कांच में जो है इनमें से यानी जल, वायु और ग्लिसरीन की अपेक्षा कांच में ध्वनि की स्पीड ज्यादा होगी। लेकिन यहीं पे अगर कोई मेटल होता तो बनी सी बात है मेटल में ज्यादा तेज चलता। विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? तो विशिष्ट प्रतिरोध का जो एसआई मात्रक होता है वो होता है ओम मीटर। क्या होता है? ओम मीटर। सामान्य मनुष्य के शरीर का सामान्य तापक्रम क्या होता है? 98 degree Fahrenheit, 98 degree Celsius, 68 Fahrenheit, 66 Fahrenheit. तो देखिए 98 डिग्री सेल्सियस तो हो ही नहीं सकता, बनी सी बात है ह्यूमन बॉडी जल जाएगी, ठीक है। तो नॉर्मली जो होता है, जैसे कि आपने थर्मामीटर में देखा होगा, सब बोलते हैं कितना बुखार है, तो यार नॉर्मल है 98 है, 97.5 है, नॉर्मल है। तो वो 98 या 97.5 जो बोला जाता है वो बोला जाता है कि वो फ़ारेनहाइट में है। किसमें है? फ़ारेनहाइट में है। तो 98 डिग्री फ़ारेनहाइट जो है हमारे शरीर का न्यूनतम सॉरी सामान्य तापक्रम होता है। फैराडे का नियम किससे, किस प्रक्रिया से संबंधित है? तो देखिए फैराडे का जो नियम था ये इलेक्ट्रिक जो है इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोलाइसिस से था, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड था। तो देखिए बाकी चार ऑप्शन ऐसे ही, देखिए जैसे ही फैराडे का नाम आता है तो हमको विद्युत, चुंबकीय विद्युत वगैरह ये सब दिमाग में आ जाता है। तो देखिए गैसों की अभिक्रिया, गैसों का दाब, ताप एवं दाब, ये सब चीजें तो आएंगी नहीं। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इलेक्ट्रोलाइसिस, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से अगर आपको आंसर नहीं भी पता है तो आप चार ऑप्शनों को देख के इसको कट कर सकते हो, ठीक है। चिल्लाते समय व्यक्ति हमेशा हथेली को मुंह के समीप क्यों रखता है? यानी कि अगर आप जैसे चिल्ला रहे हो तो मुंह के पास दोनों हाथ को रख के हम चिल्लाते हैं तो हमारा जो आवाज है वो ज्यादा दूर तक जाता है, तीव्र होके जाता है, ठीक है। तो ये क्या है, मतलब किस लिए होता है? उस स्थिति में ध्वनि सिर्फ एक ही दिशा में इंगित होती है। ध्वनि स्वर का उतार चढ़ाव घट जाता है, ध्वनि स्वर का उतार चढ़ाव बढ़ जाता है, इस कार्यवाही का ध्वनि पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो देखिए जब भी हम मुंह के हाथ पास हाथ रख के बोलते हैं तो हमारी ध्वनि जो है एक ही दिशा में, जिस दिशा में हम भेजना चाहते हैं उस दिशा में थोड़ी ज्यादा दूर तक ट्रेवल करती है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कि उस स्थिति में ध्वनि ऊर्जा सिर्फ एक ही दिशा में इंगित होती है, ठीक है। चलिए बात करते हैं हम अगले क्वेश्चन की कि निम्नलिखित में से कौन सा रसायन फल पकाने के लिए उपयोग में किया जाता है? यानी कि फलों को पकाने के लिए इनमें से कौन सा रसायन यूज किया जाता है? Sodium chloride, calcium carbide, potassium chloride या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए हमने हमेशा सुना है कि यार कहीं जैसे मान लीजिए मैंगो का सीजन आया तो आम लेने गए तो हमने बोला कि भैया आम दो, फिर देखा यार उस पर कुछ सफ़ेद सफ़ेद लगा है तो अपन पूछ लेते हैं क्यों कार्बाइड लगा के पकाया है क्या? केला में भी होता है, क्यों कार्बाइड लगा के पकाया है क्या? बोलते हैं नहीं सर हमने कार्बाइड नहीं लगाया, लेकिन कार्बाइड लगा के पकाते हैं। तो यही इसका आंसर होगा, कैल्शियम कार्बाइड रसायन का यूज किया जाता है जिससे जो है हमारे फल वगैरह पक जाते हैं। एक गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में परिवर्तन करने के लिए गैल्वेनोमीटर के क्या किया जाता है, यानी कि गैल्वेनोमीटर है उसको वोल्ट मीटर में चेंज करना है तो क्या करेंगे, समांतर क्रम में, समांतर श्रेणी में, यानी कि समांतर श्रेणी और हमने एक पढ़ा है ना, तो समांतर श्रेणी जो है इसमें क्या करेंगे कि कम प्रतिरोध का शंट लगाएंगे या श्रेणी क्रम में कम प्रतिरोध को जोड़ना चाहिए, समांतर क्रम में उच्च प्रतिरोध का शंट लगाना चाहिए या श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध जोड़ना चाहिए। तो इसका जो आंसर होगा, आंसर होगा श्रेणी क्रम में प्रतिरोध को जोड़ेंगे तो जो गैल्वेनोमीटर है वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, वो कन्वर्ट हो जाएगा वोल्ट मीटर में। तो इसको याद रखिएगा, ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन हो गया। श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध जोड़ना चाहिए, किसमें, श्रेणी क्रम में। एक वोल्ट विभवांतर द्वारा त्वरित होने पर एक इलेक्ट्रॉन जितनी ऊर्जा प्राप्त करता है उसे कहते हैं। एक वोल्ट विभवांतर द्वारा त्वरित होने पर एक इलेक्ट्रॉन जितनी ऊर्जा करता है उसे क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक है, क्या बोलेंगे, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इलेक्ट्रॉन के द्वारा ऊर्जा जो है दी गई या प्राप्त की गई। ध्वनि ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा यानी कि विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाला यंत्र का नाम बताइए, यानी कि जो कि ध्वनि को विद्युत में करता है, एम्पलीफायर, अलापक, माइक्रोफोन या प्रेषित। तो इसका आंसर हो जाएगा माइक्रोफोन। देखिए जैसे भी हम फोन पे बात करते हैं तो उसमें माइक्रोफोन वगैरह लगे होते हैं, तो हम आवाज बोलते हैं, फिर वो ध्वनि में ट्रेवल होता है, यानी कि वो विद्युत तरंगों में जाता है, फिर उस तरीके से सिग्नल्स चेंज होते हैं, फ्रिक्वेंसी चेंज होती है और ऐसे करके फिर दूसरी जगह जाता है, फिर वो विद्युत से उसको ध्वनि तरंग में कन्वर्ट करके आपको आवाज सुनाई देती है। इस तरीके से ये वर्क करता है। लहसुन की अभिलाक्षणिक गंध का क्या कारण है? क्लोरो यौगिक, सल्फर यौगिक, फ्लोरीन यौगिक या एसिटिक एसिड। तो उसमें जो पाया जाता है वो पाया जाता है सल्फर यौगिक के कारण जो है लहसुन की गंध आती है। यानी कि अगर आप कच्चा लहसुन खा लेते हो तो बहुत देर तक आपके मुंह से जो है लहसुन की गंध आती रहेगी। ठीक है, चलिए कुछ लोग इस गंध को पसंद नहीं करते हैं। गन मेटल किसका अयस्क है, यानी कि गन मेटल की बात करें तो निकल, टिन, तांबा, तांबा फास्फोरस निकल, मैग्जीन फास्फोरस निकल या तांबा टिन जिंक। तो इसका आंसर हो जाएगा तांबा, टिन और जिंक से जो है गन मेटल बनता है या उसका अयस्क माना जा सकता है। हीमोफीलिया एक अनुवांशिक विकार है जो उत्पन्न करता है हीमोग्लोबिन स्तर में कमी, रूमेटी हृदय रोग, श्वेत रक्त कोशिकाओं में कमी या रक्त का स्पंदन ना होना। तो इसका आंसर हो जाएगा रक्त का स्पंदन ना होना। और ये एक अनुवांशिक विकार है, ये जरूर क्वेश्चन पूछा गया है कई बार, तो इसको याद रखिएगा।
ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है? तपेदिक, पीलिया, चेचक या उपरोक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तपेदिक यानी कि बुखार, पीलिया हो गया, ठीक है, और चेचक हो गया, तो इसका जो आंसर होगा तपेदिक। ठीक है, तपेदिक जो है आपका बैक्टीरिया से होता है। ठीक, अब जैसे कि तपेदिक में भी कई चीजें, जैसे बुखार है तो अब मलेरिया का बुखार है तो वो तो बैक्टीरिया से होगा नहीं, प्रोटोजोआ से होगा। अब डेंगू बुखार है तो डेंगू एक वायरस मच्छर से होगा। इस तरीके से जो है चीजें चेंज हो जाती है। लेकिन पीलिया और चेचक के बारे में मैंने आपको बताया था कि ये जो है आपके, देखिए पीलिया को ही हेपेटाइटिस का भी नाम दिया जाता है, तो ये चीजें याद रखिएगा। जो मैंने बायोलॉजी का पार्ट टेन अपलोड किया है उसको आप देख लीजिए, ये चीजें आपकी क्लियर हो जाएंगी। किस अपारदर्शी वस्तु का रंग उस रंग के कारण होता है जिसे वह अवशोषित करती है, परावर्तित करती है, परावर्तित करती है या प्रकीर्ण करती है? तो इसका आंसर हो जाएगा परावर्तित करती है। देखिए किसी भी वस्तु का अगर आपको कोई कलर दिख रहा है तो यानी कि वो उस रंग को, मतलब उस रंग के प्रकाश को आपको परावर्तित कर रही है। यानी कोई वस्तु अगर व्हाइट दिख रहा है तो व्हाइट प्रकाश को परावर्तित करता है, लेकिन अगर कोई वस्तु आपको ब्लैक दिख रही है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो ब्लैक को परावर्तित कर रहा है, उसमें सभी जो है चीजें आ, मिल जा रही हैं, पूरी किरणें एक जगह मिल जा रही हैं, जिस कारण से वो ब्लैक दिखाई दे रहा है। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। निम्नलिखित में से किसने एक्स किरणों का खोज किया था? रदरफोर्ड, रॉन्टजन, मैक्सवेल और टोरिसेली। तो एक्स किरणों की खोज की थी रॉन्टजन ने। किसने की थी? रॉन्टजन ने एक्सरेज की खोज की थी। सीवी रमन को नोबेल पुरस्कार कब मिला था? तो सीवी जो सीवी रमन थे उनको पहला नोबेल पुरस्कार मिला था, जो कि मिला था 1930 में। ठीक है, कब मिला था? 1930 में, जिन्होंने रमन प्रभाव की खोज भी की थी। तो यहाँ पर जो है आपके क्वेश्चन समाप्त होते हैं। ये पार्ट टेन था, जल्द ही पार्ट इलेवन हम आप लोगों के सामने लाएंगे, तो आप लोग इन सीरीज को जरूर देखिए, ये हर एग्जाम में आप लोगों के लिए लाभकारी होंगे। और ये हमारा Facebook पेज है W W W dot Facebook dot com slash scholar light, तो इसको लाइक कीजिए और चैनल को Subscribe कीजिए, और मिलते हैं हम आपसे अगले पार्ट में। Thank you.